हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल GyanVeer 71 में। आज HP GK series की क्लास रहेगी 5, जो कि हेल्पफुल रहेगी आपके आने वाले HP TET medical, non medical, arts, Shastri, JBT के एग्जाम्स के लिए। साथ ही मैं वीडियो के अंत में आपसे एक HP GK का क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। टेट से रिलेटेड आप और भी वीडियोस जो हैं वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको 3 सेकंड का समय दिया जाएगा, जिसमें आप खुद से आंसर लगाने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद आपको आंसर बता दिया जाएगा और आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से यह भी बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन जो हैं वो सही हुए हैं। फ्रेंड्स, ये वाला क्वेश्चन आपसे क्लास 4 में पूछा गया था। तो क्वेश्चन रहेगा, इमला विमला घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी, डिस्ट्रिक्ट मंडी में। फ्रेंड्स, वीडियो की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 38 से। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चुवारी उपमंडल स्थित है? फ्रेंड्स, आप खुद से आंसर लगाने की कोशिश कीजिएगा। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चुवारी उपमंडल स्थित है? तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए, डिस्ट्रिक्ट चंबा में। और याद रखने के लिए आपने एक सॉन्ग जो है वो सुन रखा होगा, गड्डी चली चंबा ते चुवारी। किस किसने ये वाला सॉन्ग सुन रखा है आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें जरूर बताएं। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 39 की। किस मेले के लिए हिमाचल प्रदेश का सुजानपुर प्रसिद्ध है? किस मेले के लिए हिमाचल प्रदेश का सुजानपुर प्रसिद्ध है? तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी, होली मेला। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में भावा घाटी स्थित है? हिमाचल प्रदेश के किस जिले में भावा घाटी स्थित है? इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी, किन्नौर। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 41 जो है वो रहेगा, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में भृगु सरोवर स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में भृगु सरोवर स्थित है? इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी, कुल्लू। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में हाटू शिखर स्थित है? Hatu peak is located in which district of HP? तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए, शिमला। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 43 की। वैद्य सूरत सिंह हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित हैं? तो वैद्य सूरत सिंह हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए, सिरमौर। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला के पहले कुलपति कौन थे? हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला के पहले कुलपति कौन थे? इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option A, doctor R K Singh.
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की। 1997 में भारत में कौन से गांव को पहला हेरिटेज दर्जा दिया गया था? तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए प्रागपुर। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 46 जो है वो रहेगा, 8वीं शताब्दी में किसने हिमाचल प्रदेश में बौद्ध धर्म का फैलाव किया? तो 8वीं शताब्दी में किसने हिमाचल प्रदेश में बौद्ध धर्म का फैलाव किया? इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा पद्मसंभव जी ने, ऑप्शन सी। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 47 जो है वो रहेगा, कौन से सिख गुरु पांवटा साहिब गुरुद्वारा से जुड़े हैं? कौन से सिख गुरु पांवटा साहिब गुरुद्वारा से जुड़े हैं? इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी गुरु गोविंद सिंह जी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की। राजा संसार चंद टू किस भूतपूर्व रियासत के संस्थापक थे? तो राजा संसार चंद टू किस भूतपूर्व रियासत के संस्थापक थे? इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी कांगड़ा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 49 की। Atal Bihari Vajpayee institute of mountaineering and allied sports Himachal Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर 49 के लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी मनाली। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। हिमाचल प्रदेश के जोगिंदर नगर में स्थित सानन इलेक्ट्रिसिटी परियोजना किसके द्वारा प्रबंधित है? तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C Punjab state electricity board. Punjab state electricity board. बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। Himachal Pradesh its shape and state यह किताब किसके द्वारा लिखी गई है? Himachal Pradesh its shape and state यह किताब किसके द्वारा लिखी गई है? इसके लेखक जो है वो रहेंगे, यह लिखी गई थी option D doctor Y S Parmar ji के द्वारा। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। प्रसिद्ध व्यक्ति श्री दौलत राम संख्यान हिमाचल प्रदेश के किस जिले के हैं? प्रसिद्ध व्यक्ति श्री दौलत राम संख्यान हिमाचल प्रदेश के किस जिले के हैं? तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए बिलासपुर। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। हिमाचल प्रदेश का प्रसिद्ध मेला मणिमहेश यात्रा किस जिले में लगता है? हिमाचल प्रदेश का प्रसिद्ध मेला मणिमहेश यात्रा किस जिले में लगता है?
तो ये लगता है डिस्ट्रिक्ट चंबा में, यहाँ पर नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option D, none of these. बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 59 की। नदौन सब डिवीजन हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले का भाग है? Nadaun sub division is a part of which district of HP? तो नदौन सब डिवीजन हिमाचल प्रदेश के किस जिले का भाग है? इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमीरपुर, लेकिन यहाँ पर जो है यहाँ ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। हिमाचल प्रदेश में तीर्थन किसकी सहायक नदी है? हिमाचल प्रदेश में तीर्थन किसकी सहायक नदी है? तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए ब्यास। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 61 जो है वो रहेगा हिमाचल प्रदेश में चंद्रताल है। हिमाचल प्रदेश में चंद्रताल है क्या है? एक झील है जो पड़ती है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 62 जो है वो रहेगा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में पब्बर घाटी स्थित है? हिमाचल प्रदेश के किस जिले में पब्बर घाटी स्थित है? तो इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी शिमला। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 63 की। हिमाचल प्रदेश में सोलह सिंगी है, तो यहाँ पर इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सोलह सिंगी क्या है? एक तो धार है, सोलह सिंगी धार जो पड़ती है डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में, और एक है सोलह सिंगी किला जो पड़ता है ऊना में। तो फ्रेंड्स ये थे क्वेश्चन, और प्रत्येक वीडियो में लगभग हम 20 के आसपास जो है वो क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करते हैं। चलिए अब देख लेते हैं उस क्वेश्चन को जो कि आपके लिए होमवर्क में रहेगा। दोस्तों एचपी टेट के एग्जाम्स में लगभग 12 से 15 क्वेश्चंस HP GK के पूछे ही जाते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि यह सीरीज कितनी हेल्पफुल रहेगी आपके आने वाले HP TET 2022 के एग्जाम्स के लिए। आज के लिए आपका होमवर्क में क्वेश्चन रहेगा, धार बैरकोट हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? इसके लिए जो ऑप्शंस रहेंगे वो रहेंगे बिलासपुर, मंडी, सोलन या फिर कुल्लू। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बताएं और यह भी बताएं कि यह वीडियो आपको कैसी लगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और कमेंट बॉक्स के माध्यम से इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो जरूर बताना है। धन्यवाद।